नमस्कार साथियों, मैं हूं लक्ष्मी नारायण और आज बात करेंगे हम ओस्टवाल्ड चक्र के बारे में। तो ओस्टवाल्ड एक जर्मनी के वैज्ञानिक थे और उन्होंने कलरों पर शोध किया और अपने स्टडी के आधार पर उन्होंने एक रंगों का चक्र बना के तैयार किया, जिसमें उन्होंने आठ रंग लिए। इसमें उन्होंने चार प्रमुख रंग लिए और चार द्वितीय रंग लिए और मिलाकर बना दिया ओस्टवाल्ड चक्र, जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। ओस्टवाल्ड चक्र से संबंधित बहुत सारे ऐसे प्रश्न हैं जो पूछे जाते हैं, वो इस प्रकार हैं। प्रमुख रंग, द्वितीय का रंग, आदर्श रंग, विरोधी रंग और समान रंग। लेकिन सबसे बड़ी परेशानी ये होती है कि ओस्टवाल्ड चक्र को याद करना बड़ा मुश्किल काम है। तो उसके लिए हमने एक शॉर्ट ट्रिक तैयार की है, वो इस प्रकार है। ओस्टवाल्ड चक्र के लिए आपको ये एक लाइन याद कर लेनी है, लाबेनिया हदा पीना। तीन शब्द हैं, लाबेनिया हदा पीना। इस शॉर्ट ट्रिक से आप ओस्टवाल्ड चक्र को आसानी से याद कर सकते हैं। ला से लाल, ब से बैंगनी, नी से नीला, आ से आसमानी, ह से हरा, धा से धानी, प से पीना और पीले के बाद में ना से नारंगी। ये आपके आठ कलर हो गए और ये आठ रंग जो हैं वो क्रम से हैं। इस तरह से आप याद कर लीजिए तो आपके ओस्टवाल्ड चक्र आपका याद हो जाएगा। तो बात कर लेते हैं ओस्टवाल्ड चक्र से संबंधित कौन-कौन से ऐसे प्रश्न हैं जो पूछे जाते हैं। देखिए, सबसे पहली बात आती है प्रमुख रंग। ओस्टवाल्ड जी ने चार प्रमुख रंगों की बात की, तो उन्होंने लाल, नीला, हरा और पीला, ये चार प्रमुख रंग लिए इन्होंने। तो ये पूछा जाए कि ओस्टवाल्ड चक्र के अनुसार प्रमुख रंग कितने हैं, तो होते हैं चार, लाल, नीला, पीला, हरा। और ओस्टवाल्ड जी का नाम नहीं लिया जाए तो प्रमुख रंग होते हैं जिन्हें हम प्राथमिक रंग कहते हैं, और प्राथमिक रंग होते हैं तीन। तीन कौन से होते हैं? हरे को काट दो, बाकी के लाल, नीला और पीला, तीन आपके प्रमुख रंग हो गए। बाकी के जितने भी इसमें बचे हुए हैं वो कौन से हैं? वह हैं द्वितीयक रंग।
द्वितीयक रंग कौन से होते हैं? द्वितीयक रंग, द्वितीय माने दूसरे नंबर वाले, वे रंग जो प्रमुख रंगों को आपस में मिलाकर बनाए जाते हैं वे द्वितीयक रंग कहलाते हैं। अंग्रेजी में उन्हीं को सेकेंडरी कलर बोलते हैं। जैसे लाल और नीला मिला के बैंगनी बना। यहाँ से ये भी प्रश्न क्लियर हो रहा है कि बैंगनी रंग कैसे बनेगा। लाल और नीला इन दोनों को मिलाकर बन गया बैंगनी रंग। इसी तरह से लाल और पीला, लाल और पीला इससे मिलकर बन गया नारंगी रंग, और पीला, पीला और हरा इनसे मिलकर बनेगा हमारा धानी रंग। इस तरह से हमारे जो दूसरे रंग तैयार हो रहे हैं, कौन सा है? बैंगनी है, हरा है, बैंगनी है, नारंगी है और धानी है। ये हमारे द्वितीय रंग है। और एक आसमानी, ये द्वितीय रंग हो जाते हैं। इसके बाद बात कर लें पूरक रंग, पूरक अथवा विरोधी, पूरक और विरोधी, इससे संबंधित प्रश्न भी आते हैं। तो ओस्टवाल्ड में जो आमने सामने के जो रंग होते हैं वे विरोधी रंग कहलाते हैं। जैसे लाल का विरोधी रंग हरा या लाल का पूरक रंग हरा। उसी तरह से नारंगी का जो विरोधी रंग है वो आसमानी होगा, पीले का विरोधी रंग नीला होगा, नीले का पीला होगा, बैंगनी का धानी होगा और धानी का बैंगनी होगा। ये आपस में एक दूसरे के विरोधी रंग होते हैं। जो आमने सामने के जो रंग होते हैं वो विरोधी रंग होते हैं। आप ऐसे भी याद कर सकते हैं। विरोधी रंगों के बाद बात की जाए तो आती है समान रंगत के रंग या सहयोगी रंग या समान रंग, कैसे भी कह सकते हो। तो जो एक दूसरे के बगल में जो रंग है वो समान या सहयोगी रंग होते हैं। ओस्टवाल्ड चक्र में जैसे लाल, लाल, बैंगनी और नीला, ये सहयोगी रंग है। ऐसे ही लाल, पीला और नारंगी ये सहयोगी रंग है। इसी तरह से पीला, हरा और धानी ये तीनों सहयोगी रंग है। तो तीन तीन का ग्रुप है इसमें। लाल, बैंगनी, नीला एक ग्रुप ये हो गया सहयोगी रंगों का, और पीला, नारंगी और लाल एक ये हो गया। इसके बाद में नीला, आसमानी, बैंगनी ये भी एक ग्रुप हो गया। पीला, हरा मिला के ये धानी ये एक ग्रुप हो गया। इस तरह से जो तीन तीन के ये ग्रुप हैं ये समान रंगत के रंग होते हैं।
तो ये हमारे प्रमुख रंग हो गए, द्वितीयक रंग हो गए। आदर्श रंगों की बात करें तो ओस्टवाल्ड चक्र में जो आठों रंग हैं, लाल, बैंगनी, नीला, आसमानी, हरा, धानी, पीना, पीला और नारंगी, जो आठ रंग हैं, ये आठों रंग हमारे आदर्श रंग कहलाते हैं। विरोधी मैंने बताई दिए, समान या सहयोगी रंग मैंने आपको बताई दिए। तो इस तरह से ये ओस्टवाल्ड चक्र और इससे संबंधित रंग है। तो उम्मीद है आपको ओस्टवाल्ड चक्र अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।